नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मैंने हमेशा कहा है, खुद ही को कर बुलंद इतना खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। आज आप संघर्ष कर रहे हैं तो आपके साथ हमें नहीं लगता है कोई होगा, चाहे वो आपका परिवार का हो, चाहे आपके घर का हो, चाहे वो आपके समाज का हो, चाहे वो आपके क्षेत्र का हो। संघर्ष के दौरान आपके साथ कोई नहीं होता है। जिस दिन आप सफलता के परचम पे जाते हैं उस दिन आपके पीछे आपके साथ रिश्ता जोड़ने वालों का नाता लग जाता है। आपके साथ रिश्ता जोड़ने के लिए लोग बेताब हो जाते हैं। तो अपने आप को इतना मजबूत बनाइए कि लोग आपसे रिश्ता बनाना चाहें। आप आज भी आज कहीं पर जाते हैं, आज आपके पास इकोनॉमिकली इकोनॉमिकली जो आपका बैकग्राउंड है वो हमें हो सकता है कि अच्छा ना हो, क्योंकि अभी आप उस योग्य नहीं हुए हैं कि आपकी इकोनॉमिकली बैकग्राउंड अच्छी हो जाए। कहीं कहीं पर हम, मैं मानता हूं कि छोटे छोटे आर्थिक स्थितियों से, आर्थिक बदतर की स्थितियों से आपको गुजरना पड़ता है। तो हमें लगता है कि आपको उस दिन के लिए मेहनत करना है, उस दिन के लिए मेहनत करना है। हम हमेशा कहते हैं उस दिन के लिए मेहनत करना है कि जो आपके सामने सीना टाइट करके चलते हैं, सर उठा करके चलते हैं। किसी कवि ने कहा है कि आपको उतनी औकात बनानी है जहां पर औकात बताने वाले आपके जितने लोग बैठते थे, आप वहां पे पहुंच जाएं तो उन्हें बैठने की औकात न रहे। इतनी औकात आप बनाइए कि अगर आप कहीं पर पहुंच जाएं बनाने के बाद, जो आपको कभी औकात दिखाते थे उनकी औकात न हो कि आपके सामने वो बैठे रहें, कुर्सी छोड़ना ही पड़े उन्हें। इस तरीके से आपको अपने जीवन में बुलंदी हासिल करनी है और इसी के लिए मेहनत करना है। ये बातें मैं इस वजह से बोल रहा हूँ कि कई सारी स्थितियाँ, कई सारी परिस्थितियाँ आपके आपके सामने आती हैं और आप लोग फिर भी जो है हतोत्साहित होते हैं, अपने जीवन में कुछ अलग करने के लिए प्रेरित नहीं होते हैं। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ आप अपने साथ धोखा कर रहे हैं और आप अपने माता-पिता के साथ धोखा कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में भावी शिक्षकों के लिए। उत्तर प्रदेश के जो भावी शिक्षक डीएलएड या बीटीसी करना चाहते हैं, 2021 के बैच के जितने भी छात्र हैं उनके बारे में हम बात करते हैं। कुछ लोगों ने बताया कि भैया अगर 15 सितंबर तक रिजल्ट नहीं आता है हर एक यूनिवर्सिटी का, तो क्या फिर से 15 सितंबर के बाद डेट बढ़ाई जाएगी? तो देखिएगा, उम्मीद बहुत ही कम है कि 15 सितंबर के बाद डेट बढ़ाई जाए, ठीक है, उम्मीद बहुत कम है। लेकिन जहां तक हमारी उम्मीद है कि कई यूनिवर्सिटी के हो सकता है रिजल्ट ना आ पाएँ, तो उनके लिए कुछ अलग से सिस्टम में 14 तारीख को बताऊंगा कि आपको किस तरीके से एडमिशन लेना है और कैसे करना है। लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए आप लोग इस बात को मत करिएगा कि आप बिना रिजल्ट आए गेस करके मार्किंग कर दें, ठीक है, वो कहीं ना कहीं आपके लिए अवैध साबित हो जाएगा, अवैध साबित हो जाएगा। तो गेस करके मार्किंग मत करिएगा। आ, कुछ लोगों ने कहा कि भैया मैंने गेस करके मार्किंग कर दिया है, तो कहीं ना कहीं आप गलती किए हैं, वो वो चीज़ आपको नहीं करनी है। आप चौदह तारीख तक वेट करिएगा, अगर आपका रिजल्ट नहीं आता है तो होगा, उसके बाद होगा, ठीक है। अभी मैं जो है आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। मैंने जो है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के पास यूनिवर्सिटी पे संपर्क किया कि बीए का रिजल्ट या बीएससी का रिजल्ट या फाइनल ईयर का रिजल्ट कब तक आएगा। मैंने जीमेल किया है, उस, उस जीमेल का रिप्लाई हमें कब तक मिलेगा। अगर हमें रिप्लाई मिल जाता है एक दो दिन में तो मैं आपको अवगत कराऊंगा कि आगे की प्रक्रिया क्या होगी। इसी तरीके से हर एक यूनिवर्सिटी के आप वेबसाइट पर जाइए, उसके पास जो भी कॉन्टैक्ट नंबर हो उस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप संपर्क करिए और उनसे पूछिए कि हमारा रिजल्ट कब तक आएगा, क्योंकि 17 तारीख से जो है बीएड की काउंसलिंग भी स्टार्ट है और 15 तारीख को जो है लास्ट डेट है उत्तर प्रदेश बीटीसी का। तो जो भावी शिक्षक के रूप में काम करना चाहते हैं या अपने आप को एक शिक्षक के रूप में स्थापित करना चाहते हैं, कहीं ना कहीं उनके साथ धोखा हो सकता है। बीएड के काउंसलिंग में आप तब तक नहीं भाग ले सकते हैं जब तक आपका जो है फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आ जाए, और बीटीसी का फॉर्म आप तब तक नहीं भर सकते हैं जब तक आपके फाइनल ईयर का रिजल्ट न आ जाए, ठीक है। तो हम आपको यही बताएंगे कि आप लोग जिस भी यूनिवर्सिटी के हैं उस यूनिवर्सिटी का एक ऑफिशियल वेबसाइट होता है, आप सभी को पता है अपने अपने यूनिवर्सिटी का। मुझे जो है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हमारे संपर्क में है, मतलब कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हमारे क्षेत्र में संबद्ध यूनिवर्सिटी है, हम वहाँ से संपर्क किए तो उन्होंने बताया कि 11-12 तारीख तक रिजल्ट आ जाएगा। ये वीडियो आपके पास जब जाएगा, अभी 9 बजे ये वीडियो आपके पास जाएगा, 10 तारीख को, आज 11 तारीख है, आज 10 तारीख है, आज 10 तारीख है, 11-12 तारीख तक आपका रिजल्ट आ सकता है, ठीक है। और अगर जैसे ही आपका रिजल्ट आता है तुरंत ही आप जो है अप्लाई कर दीजिएगा, क्योंकि हमें लगता है कि 15 तारीख के इर्द गिर्द थोड़ी सी साइट भी लूज चलने लगती है। अगर एक बार आप फॉर्म को सबमिट कर लेते हैं, उसका फीस पेमेंट नहीं होता है तो फीस पेमेंट 17 तारीख तक होगा, ठीक है। तो केवल और केवल आपको एक बार रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म को अप्लाई कर देना है। और उसके बाद ज़्यादातर मित्रों का कमेंट आया कि सीरियल नंबर और सर्टिफिकेट नंबर में हमें समस्या हो गई है, हमने सीरियल नंबर डाल दिया है सर्टिफिकेट के स्थान पे, ठीक है। तो वो लोग क्या फिर से फॉर्म डालें? तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा, आप पुनः फिर से फॉर्म मत डालिएगा, क्योंकि जो आपका सीरियल नंबर और सर्टिफिकेट नंबर लगाया जाता हो केवल और केवल आपके प्रमाण पत्र की जांच करने के लिए लगाया जाता है कि आपने जिस नंबर का प्रयोग किया है क्या वह नंबर सही है या गलत है, ठीक है। तो आपने जो कुछ भी डाल दिया है, उस जो भी आप सर्टिफिकेट नंबर डाल दिए या सीरियल नंबर डाल दिए, उसमें आप टेंशन मत लीजिएगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद और एक ज़्यादातर मित्रों का कमेंट आया कि भैया हम हमारा जो है 3 नंबर 4 नंबर बढ़ गया है, तो क्या हम फिर से अप्लाई करें? तो मैं आपको बताऊंगा, फिर से आपको अप्लाई करने की आवश्यकता नहीं है। आपने अप्लाई एक बार कर दिया है, वो जो है आप कम नंबर पाए हैं तब कोई समस्या नहीं होगी। ज़्यादा नंबर मतलब कि जैसे आपने ज़्यादा नंबर डाल दिया और आपका जो रिजल्ट आए वो कम आए तो समस्या होगी, लेकिन आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। जैसे C S J M U Chhatrapati Shahu ji Maharaj university का रिजल्ट आया, सभी बच्चों का रिजल्ट अपडेट हुआ और ज़्यादातर लोगों का रिजल्ट जो है बढ़ के आया है, तो उन्हें दोबारा से फॉर्म डालने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उनका जो फॉर्म है उन्होंने नंबर कम है, नंबर अब आगे बढ़ के आया है, तो उन्हें जो भी कॉलेज मिलेगा उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपने नंबर तो कम डाला है, उससे कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है।
और आगे जो है कई सारी जानकारियां हैं जो आपके पास मैं शेयर करूंगा। और आज की इस वीडियो में इतना ही शेयर कर रहा हूं कि जितनी चीज़ें मैंने बताया है उस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और लगातार मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि आपको अगर सक्सेस होना है तो आपको अगर सक्सेस होना है तो अपना जो एटीट्यूड है उसे बना के रखना है। एटीट्यूड का मतलब क्या होता है, आप जिस तरह से संघर्ष कर रहे हैं उस संघर्ष को कभी छोड़ना नहीं है। चाहे आप यूपी लेखपाल की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हो, चाहे भावी शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे हो या किसी भी क्षेत्र की तैयारी कर रहे हो, तो आपको अपने एटीट्यूड से कभी कोई समझौता नहीं करना है। एटीट्यूड का मतलब ये होता है जिस तरीके का आपने सामाजिक स्टेटस मेंटेन किया है वह स्टेटस आपके मृत्यु पर्यंत हमेशा वही स्टेटस लागू करना है और उसी स्टेटस पे अपनी पूरी ज़िंदगी बितानी है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे से मेहनत करेंगे, संघर्ष करेंगे। और इस संघर्ष के दौरान मैं एक बार फिर से बोलूंगा, संघर्ष के दौरान आपका कोई साथी नहीं होगा, लेकिन आप जिस दिन सफल हो जाएंगे उस दिन हर एक व्यक्ति आपसे रिश्ता बनाने को बेताब होगा। और उसी दिन के लिए हमें मिल करके संघर्ष करना है जिस दिन हमसे और आपसे रिश्ता बनाने वालों की कमी नहीं होगी। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी है लाइक शेयर सब्सक्राइब के माध्यम से हमें बताइएगा। और भी आज जो है मैं आपको एक छोटा सा वीडियो दिया हूं, कल सुबह जो है दो तीन दिन में मैंने बताया था ग्रामीण परिवेश की स्टार्टिंग में करूंगा, तो ग्रामीण परिवेश की स्टार्टिंग में दो तीन वीडियो मैं दूंगा। अगर वो वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो ग्रामीण परिवेश और अच्छे से मैं बताऊंगा। अगर वो वीडियो आपको नहीं अच्छी लगेगी तो आप लोग बता दीजिएगा, जो भी होगा उस, उसके आगे किया जाएगा। और मैंने एक प्लान बनाया है उत्तर प्रदेश, जैसे आप यूपी लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी सब्जेक्ट मतलब किसी भी उत्तर प्रदेश के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें होता क्या है, उत्तर प्रदेश स्पेशल आपसे अच्छी मात्रा में पूछा जाता है। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश स्पेशल का एक हैंड रिटन नोट्स आपको दिया जाए। ठीक है, मैं हैंड रिटन नोट्स तैयार कर रहा हूं, जिस दिन वो तैयार हो जाएगा आपको जो है एक टेलीग्राम चैनल के माध्यम से या किसी तरीके से आपके पास वो पहुंचाने की पूरी जिम्मेदारी होगी और वह उत्तर प्रदेश स्पेशल का नोट्स आपको पहुंचाया जाएगा। ठीक है, तो मैं आगे कुछ बड़ा बड़ा करने का धीरे धीरे सोच रहा हूं और यह सोच तभी विकसित होगी जब हमारा परिवार बढ़ेगा, आपका सपोर्ट मिलेगा और आपका सहयोग मिलेगा। ये सोच जो हमारी है वो सोच हमेशा सार्थक होगी, तभी सार्थक होगी जब आप लोग हमारा साथ देंगे। ठीक है, ग्रामीण परिवेश, उत्तर प्रदेश स्पेशल और कई सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको बिल्कुल प्रोवाइड कराने वाला हूं बहुत ही जल्दी। और नोट्स के माध्यम से, मेरे पास समय नहीं रहता है कि मैं वीडियोज के माध्यम से आपको दूं, लेकिन नोट्स के माध्यम से जितना आपका सहयोग कर सकता हूं करने का मैं प्रयास करूंगा। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगती है, फिर से एक बार कह रहा हूँ, लाइक शेयर और सब्सक्राइब आपको जरूर करना है। बहुत बहुत धन्यवाद।